मन मोहन तिरी छवियत प्यारी मन मंदिर में सज बिहारी मन मोहन तिरी छवियत प्यारी बंसी बजईया, रास रचेया तारन हार मेरे तुम ही के वईया तुम से बड़ा कहा कौन कनहिया श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे एनात नारायन वासुदेवा श्री पृष्न दोविंद हरे मुरारे एनात नारायन वासुदेवा देव की नंदन धंको वंदर रखते सब की लाज सब के स्वामि अंतर आम्छी पूरन की जे काज लीला परंपार तेरी तुमा घंचोर कहावे मवसागर से सब की नईया तू ही पार लगावे वक्तूं का सहारा हा तू बासुरी वाला मथुरा के बसेया ओ नंद के लाला तेरी वक्ती में नाचे सबसाता भैया श्री कृष्ण गोविंदे श्री कृष्न गोविंदे हरे मुरा रे हे नाथ नारायन वासुदेवा हे नाथ नारायन वाशुदेवा अभी जुक जन मांसुन हे आने वाली है । इसलिए मेने यहाप एक मिठी के मत्की दी है और उस पे मέ यह ये। रेडवलवय का कुपडा शुकाने वाली हूं। अब इसे और डेकोरेट करने के लिए मेरे पास एक सुन्दर सी लेस है तब मैं वो भी लगा लेकिना अरे मुझे तो ये लिए सिर्फ नहीं जादा पसंद आ गई तिम मैंने तो इसे निचे से वे चिप्णा गया अब हम यहां पे फड़े से तॉम पॉम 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 भागाएगा अब यहां तब तो हमने कर लिया बडगनो मझे यहां बे कुछ खाली खाली लग रहा है क्या करूँ हाँ मेरे पास नहीं गोटा पुले तो मैं वो चिप्ता देती हूँ तो इसके उपर कुछ जैसे पॉम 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 रख देती हूँ All is well everyone, my name is Abdul Tauti from grade 6 kids. Today I will tell you information about Krishna Janmashtarta. So, today we are celebrating special assembly on the occasion of Krishna Janmashtarta. It is also known as Bhopa Eftimie and it is most amated Hindu festival that celebrates the birth of Krishna. बाच्छा है भारत की हो ये विदेश की, सब जगवा लोग अलग अलग तरह से इस त्योहार को मनाते हैं Lord Krishna is the 8th avatar of Krishna and the birth of Krishna is observed according to the calendar on the 8th day Ashtami of the Krishna Pakshya in Dravan and Bhatrapad which overlaps with August or September of the Gregorian calendar Jarmastomi can be easily celebrated either at a temple or at home though fasting, singing, dancing and bathing the idol of Krishna Makhwan Shri Krishna को माकंचोर के रूप में भी जाना जाता है दूद पोशन का सार है और दूद का एक परिश्कृत रूप दही है जब दही का मंतन होता है तो मक्षन बनता है और यह पोश्टिक भी होता है जब हमारी बुद्धी का मंतन होता है तब यहां मक्षन की तरव हो जाती है तब मन में ज्यान का उदे होता है बाल रूप में सब को भाते मक्षन चोरवा के लाते